नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं SunderLalBahuguna जी और उनकी जीवनी के बारे में। जंगल के मसीहा कहे जाने वाले SunderLalBahuguna ने कैसे सामाजिक एक्टिविटीज़ में भाग लिया, क्या था उनका बचपन, किस तरह से वो गांधीयन वैल्यूज़ को आ, बहुत ज़्यादा मानते हैं अपने जीवन में, क्यों उन्होंने ठुकराया था पद्मश्री, तो बहुत सारी कहानी है उनकी। तो चलिए बात करते हैं उनके बारे में। सबसे पहले देखिए उनकी कुछ लाइनें थी बहुत फेमस, जैसे क्या है जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बयार, मिट्टी पानी और बयार, ये है ज़िंदगी के आधार। तो इससे आप समझ सकते हैं कि उनके लिए मिट्टी पानी और हवा और ये सब देने वाला Enviroment कितना इम्पोर्टेंट था उनके लिए। तो ये थी उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़े आधार, ऐसा वो बोलते थे। अगर उनकी बात करी जाए अर्ली लाइफ की, तो देखिए वो उन्हें बोला जाता था gentle warrior of the Himalayas, क्योंकि वो गांधीयन वैल्यूज़ को इतना मानते थे, बहुत ही जेंटल, बहुत ही विनम्र स्वभाव थे और गांधीयन वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए अहिंसात्मक आंदोलन करते थे, जैसे कि फास्ट पे बैठना और मार्च निकालना, इसी तरह के। तो इनका जो जन्म होता है 1927 में मरोदा विलेज है तेहरी, जो कि अभी उत्तराखंड में है, वहाँ पे ये गांव स्थित है मरोदा, वहाँ इनकी जीवन यात्रा शुरू होती है। ये बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होते हैं महात्मा गांधी से और जो नॉन वायलेंस, सत्याग्रह, इस तरह के जो सिद्धांत थे महात्मा गांधी जी के, वो इनकी लाइफ में भी आपको देखने को मिलेंगे। खास करके ये एक मूवमेंट चलाते हैं जिसका नाम होता है ChipkoMovement. उसमें ये टैक्टिक्स यूज़ करते हैं, पेड़ों को गले लगा देते हैं और इसीलिए इसका नाम होता है ChipkoMovement. तो इस तरह से इनकी लाइफ चालू होती है। इन्हें देखिए guard of ecology of the Himalayas कहा जाता है, मतलब हिमालयाज़ में जो पर्यावरण है उनके सबसे बड़े गार्ड माने जाते थे ये। अगर इनकी लाइफ की बात करें तो उन्होंने बहुत सारे एरियाज़ में काम किया है। अनटचेबिलिटी, छुआछात जो होती थी उसके खिलाफ इन्होंने काम किया। सोशल एक्टिविटीज़ में ये बहुत छोटी उम्र में, तेरह साल की उम्र में ही ये शामिल हो गए थे। इसके बाद जैसे उन्होंने काफ़ी काम किए तो उनमें ये भी था कि कॉलोनियल रूल, जब हमारे यहाँ अंग्रेज़ थे तो उनके खिलाफ लोगों की भीड़ जुटाना, आंदोलन करना, और विनोबा भावे जी का मूवमेंट था सर्वोदय मूवमेंट, उसमें भी इन्होंने हिस्सा लिया। इसके अलावा एंटी लिकर मूवमेंट, यानी कि शराबबंदी के मूवमेंट चलाए और उसके चलते हुए शराब बैन भी हो गई थी। और गांधीयन वैल्यूज़ की अगर बात करें तो ये बहुत ज़्यादा गांधीयन थे और इनकी जो वाइफ थी विमला देवी, उनका भी बहुत योगदान रहा है इनकी सामाजिक जीवन में और वही इनको इंस्पायर करती हैं कि हम हमेशा रूरल एरियाज़ में रहेंगे, गांव में रहेंगे और आश्रम बनाएंगे और लोगों का उद्धार करने का काम करेंगे। ये इनकी वाइफ ने इन्हें बताया या कहा। इसके बाद गांधीयन की तरह ही ये भी एक बहुत बड़ा सैंतालीस सौ किलोमीटर या पाँच हज़ार किलोमीटर का हिमालयन मार्च करते हैं और गांव-गांव घूमते हैं पर्यावरण को बचाने के लिए।
इसके बाद अगर हम बात करें तो पर्सनल लाइफ में भी वो गांधीयन वैल्यूज़ को फॉलो करते थे। उनका पहनावा, रहन सहन, खान पान, इसके अलावा 26 जनवरी और 15 अगस्त को वो एक उत्सव की तरह मनाते थे और शहीद दिवस जो है वो मनाते थे। बहुत मतलब गांधीयन वैल्यूज़ इनके अंदर बहुत ज़्यादा भरी हुई थी। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये सोशल वर्क जो करने लगते हैं उसमें गांधी जी का रोल था, वो तो दिख ही रहा है। इसके अलावा मीरा बेन, ठक्कर बप्पा जो आदिवासियों के लिए कार्य करने के लिए जाने जाते थे, विनोबा भावे जो पिछड़े समाजों को आगे लाने के लिए अपना मूवमेंट चलाते हैं, सर्वोदय, इन सब का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है इनकी ज़िंदगी में। इसके अलावा अगर बात करें तो वो एक बहुत ही अच्छे वक्ता थे, बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेटर थे और उन्होंने जो भारत के हिमालयाज़ में जो पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है उसको इंटरनेशनल स्टेज में यूएन की रिपोर्ट्स में भी ला दिया था और बहुत ही मतलब अपनी बात सही तरीके से और बहुत स्पष्ट तरीके से कह सकते थे ये। इन्होंने 1981 में पद्मश्री का पुरस्कार भी ठुकरा दिया था क्योंकि वहाँ पे जो गवर्नमेंट थी टेहरी डैम के निर्माण को नहीं रोक रही थी और टेहरी डैम इनके हिसाब से पर्यावरण को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाला था, तो इन्होंने पद्मश्री लेने से भी मना कर दिया। हालांकि इनको पद्म विभूषण दिया जाता है 2009 में, जो ये एक्सेप्ट करते हैं। अब इनके बहुत बड़े जो मूवमेंट्स हुए हैं उनकी बात करते हैं तो देखिए ChipkoMovement होता है 1974 में, 26 मार्च 1974 को। ये उत्तर प्रदेश में ऐसे ही स्टार्ट हो जाता है, बहुत ही मतलब छुटपुट सा, और फिर धीरे धीरे बड़ा रूप पकड़ता है, उसमें ये शामिल हो जाते हैं और उनकी मेन लीडर होती है गौरा देवी। इसमें देखिए ये क्या करते हैं, आपको ये पेड़ दिख रहा होगा, इसके चारों तरफ ये ऐसे लिप, लिपट जाते हैं कि इनको हम काटने नहीं देंगे, अगर इनको काटोगे तो पहले हमें काटो। तो इस तरह से ये पेड़ों को गले लगाते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं ChipkoMovement. ये देखिए SunderLalBahuguna जी, ये भी पेड़ को कैसे गले लगाए हुए हैं और यहाँ से ये एक मैसेज देते हैं जिसका मतलब है इकोलॉजी is permanent economy, मतलब पर्यावरण ही हमारा स्थायी इकोनॉमी है, पर्यावरण के बिना इकोनॉमी एग्जिस्ट नहीं करेगी। जो आजकल आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो टर्म सुनते हैं, कुछ यही है उनका सिद्धांत कि इकोलॉजी है तभी हमारी इकोनॉमी रहेगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये देखिए 1981 से 1983 तक हिमालयन मार्च निकालते हैं, 5000 किलोमीटर गांव-गांव घूमते हैं और सपोर्ट जुटा जुटाते हैं कि कैसे पर्यावरण को होने वाले नुकसान और जो अंधाधुंध वनों को काटा जा रहा है उसको रोका जाए। और ये जो मैसेज है ये यूनाइटेड नेशन तक भी ये पहुंचा देते हैं कि किस तरह से हिमालयाज़ में जो पूरा नुकसान पहुंचाया जा रहा है। इसके अलावा देखिए ये इंदिरा गांधी से मिलते हैं और उसके बाद मिस्टर मिसेस गांधी जो होती हैं वो 15 साल के लिए बैन लगा देती हैं नाइनटीन एटीज़ में कि अब कोई पेड़ नहीं काटा जाएगा, हरा पेड़ नहीं काटा जाएगा। तो इस तरह से ये जो है इनका हिमालयन मार्च होता है 1981 से 83 में। इसके बाद जो है ये बहुत लंबे समय तक टेहरी डैम जो है उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं। इनको देखिए TheGentlewarrior बोला जाता है क्योंकि बहुत ही जेंटल बिहेवियर होने के नाते इनका जो प्रोटेस्ट करने का तरीका था बिल्कुल गांधीयन वैल्यूज ये फॉलो करते थे, तो ये फास्ट करते थे, है ना। तो हिमालयाज जो है इनके हिसाब से तप की भूमि थी, लैंड ऑफ पेनेंस थी, तो उसको अगर आपने डिस्ट्रॉय कर दिया तो वर्ल्ड को किस तरह से मतलब आप देखोगे जब आपने तपोभूमि ही नष्ट कर दी, तो ऐसा कुछ इनका मैसेज था। इसके बाद ये देखिए लंबे समय तक नाइनटीन एटीज़ से लेके 2004 तक ये करते रहे प्रोटेस्ट, है ना। और इसके बाद ये मूवमेंट जो है बहुत लंबा इन्होंने चलाया और आखिर तक लड़ते रहे इसके लिए। इसके अलावा अगर हम देखें उनके इम्पोर्टेंट अदर वर्क्स, तो देखिए उन्होंने टेम्पल एंट्री कराई Dalits की। ठक्कर बप्पा जो कि दलितों के काम के लिए फेमस थे, उनसे इंस्पायर होते हैं ये, दलितों के लिए टेम्पल्स बनवाते हैं, छोटे-छोटे आश्रम बनाते हैं दलितों के लिए, और ख़ास करके देखिए विमेन जो हैं उनके लिए भी बहुत ये डेडिकेटेड रहते हैं। इसके बाद देखिए अल्कोहल को बैन कराने के लिए ये क्या करते हैं, दलितों को जो है सुधारते हैं, इम्प्रूवमेंट लाते हैं उनमें, उनको एम्पावर करते हैं। अल्कोहल छुड़वाने का काम, जैसे कि महात्मा गांधी कहते थे दलितों के लिए कि अगर आप अल्कोहल का कंजम्पशन रोक देंगे तो आपकी समाज में स्वीकार्यता बढ़ेगी, तो उसी तरह से ये भी अल्कोहल जो है अल्कोहल के अगेंस्ट बैन करा रहे हैं। तो देखिए इनके मूवमेंट के चलते हुए फिर स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बैन भी कर देती है लिकर को बेचना। तो ये इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट काम थे। अब हम बात करें कि इनकी जो लाइफ है उनसे हमें क्या सीखने को मिलता है, तो देखिए चिपको जो मूवमेंट था उसके बाद इन्होंने बताया कि कैसे पर्यावरण और इकोनॉमी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और बहुत ज़रूरी है पर्यावरण। अगर आपको डेवलप भी होना है तो पर्यावरण का आपको ध्यान रखना होगा। तो उन्होंने एक स्लोगन दिया, इकोलॉजी is permanent economy, मतलब पर्यावरण ही स्थायी आपकी इकोनॉमी है, इसको आप नहीं पीछे रख सकते या फिर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। ये इनका मैसेज था। दूसरा मैसेज इन्होंने दिया था, वो जो इनकी मार्च होती है उससे बोला था कि Himalaya is the land of penance, तपस्या की भूमि है हिमालय, और nothing in the world can be achieved without penance, और कुछ भी दुनिया में बिना तपस्या के प्राप्त नहीं हो सकता। तो आप हिमालयाज अगर नष्ट कर रहे हैं मतलब आप तपस्या को भंग कर रहे हैं, जो पूरी दुनिया के लिए खतरा होगा। तो ये इनका दूसरा मैसेज आप देख सकते हैं। और तीसरा मैसेज ये देते हैं कि किस तरह से इंटरडिपेंडेंस है ह्यूमन कम्युनिटीज़ पर्यावरण के ऊपर। तो ये दिखाते हैं कि लाइफ जो है वो पूरी पर्यावरण के आसपास जो है घूमती है, हमारी पर्यावरण के बिना हमारी लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती। और ये अपने ज़िंदगी के अंतिम समय तक भी देखिए सोशल कॉज के लिए लड़ते रहे, और अभी जो पीजेंट मूवमेंट चल रहा है इंडिया में रिसेंटली, उसको भी इन्होंने सपोर्ट किया था। तो कुल मिला के इनकी जो ज़िंदगी है वो शुरू से लेके एंड तक गांधीयन वैल्यूज़ को फॉलो करते हुए भारत में सामाजिक कार्यों में हमेशा ये लगे रहे। तो इसी के साथ आज इतना ही इस video में। I hope आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट video में मिलते हैं, तब के तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।